हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है भाई आपका हमारे आज के एक और नए ब्लॉग में, आज की एक और नई वीडियो में। अभी भाई शाम का टाइम है, पाँच बजने लगे हुए हैं और मैं हूँ भाई अभी अटल टनल वाली तरफ कहीं पे एक जगह पे। तो भाई मैं ना मामा जी के डेरे में आया हुआ था, मामा जी माँ जी छोटू भाई, मतलब कि अपने डेरे में आया हुआ था आज। तो भाई मुझे उन्होंने बताया ना बताया हुआ था कि भाई आगे वाली तरफ को ना कोई भेड़ पालक आया हुए हैं, तो बोला आप मिल के आना उस तरफ को। तो अभी ना मैं उनसे मिलने जा रहा हूँ, बट पता नहीं कितने दूर को है भाई आगे वाली तरफ को ना। अभी मैं पैदल पैदल चल रहा हूँ, अब देखते हैं कि कब तक मैं उनके पास पहुँचता हूँ। और वैसे और वैसे भी भाई इस टाइम पे ना सारे भेड़ पालक डेरे वाली तरफ को अपनी भेड़ बकरियाँ वापस करने लगे होते हैं, वापस लेकर आ रहे होते हैं। तो भाई तो भाई ऐसे जैसे रास्ते से मैं जा रहा हूँ अभी। तो भाई उस वाली तरफ से आया मैं ना, जंगल वाले रास्ते से, तो अभी जंगल तो ख़त्म हो गया ना, और मैं पहुँच गया भाई इस वाली जगह पे। ये वाली जगह भाई मतलब कि ये जा रहा है रोड पर टनल वाली तरफ, अटल टनल वाली तरफ। और यहाँ पे ना कुछ रेड़ी फड़ी वाले हैं वो जो कि मक्की वगैरह भुट्टा वगैरह भून के देते हैं लोगों को, वो है यहाँ पे कुछ चाट वगैरह बेचने वाले होते हैं यहाँ पे। और मैं जाऊँगा ऐसे आगे वाली तरफ को। तो भाई काफ़ी देर चलने के बाद ना मैं ऐसी ऐसी जगह पे पहुँच गया हुआ हूँ। तो यहाँ पे क्या है भाई, एक टेंट जैसा है, कुछ मतलब सामान बांध रखा हुआ है, बट भेड़ पालक तो अभी है नहीं, वो शायद अपनी भेड़ बकरियाँ लेके ना जंगल गए हुए हैं। अभी मैं कुछ देर और इनका वेट करूँगा यहाँ पे, अदरवाइज़ फिर मैं चला जाऊँगा यहाँ से, क्योंकि अपना डेरा जो है ना वो काफ़ी दूर है यहाँ से, तो मुझे वहाँ पहुँचने में टाइम लगेगा। अगर मैं यहाँ पे उनका वेट करूँगा ना और वो लेट आएंगे तो उसके बाद मुझे अंधेरा हो जाएगा वहाँ तक अपने डेरे तक पहुँचने के लिए। तो इसलिए थोड़ी देर वेट करेंगे, बाकी देखते हैं अगर आते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर हम सुबह जैसे आएंगे यहाँ पे जल्दी जैसे। लोकेशन तो भाई काफ़ी बढ़िया वाली है ना ये, सामने भी बर्फ़ के पहाड़ दिख रहे हैं, यहाँ पे भी नीचे रोड है, रोड साइड है, अटल टनल वाला, सीसू वाला, लेह वाला रोड है यहाँ पे। तो ये भाई यहाँ पे ना एक मतलब टेंट तरपाल है, और तरपाल के नीचे शायद से अब पता नहीं उनका सामान वगैरह है या क्या है। ये देखो यहाँ पे ये रखा हुआ है इन्होंने, और यहाँ पे ना सुबह मतलब आग वगैरह भी जलाई हुई है। अब ये नहीं पता भाई कि ये अपने भेड़ पालकों का सामान है या किसी और ने कुछ रखा हुआ है। अब जो जब आएंगे ना दिन के टाइम में, तो मैंने भेड़ बकरियाँ देखी थी उनकी यहाँ पे, अब यहाँ पे आसपास भेड़ बकरियाँ दिख नहीं रही हैं। अगर यहाँ पे होती तब तो आने वाला टाइम था भी, उन्होंने आ जाना था इस टाइम तक। चलो देखते हैं भाई, वेट करते हैं थोड़ा सा। तो भाई काफ़ी देर तक मैं यहाँ पे बैठा रहा ना, भेड़ पालकों का काफ़ी वेट किया मैंने, कोई नहीं आया, उनकी भेड़ें नहीं आई, बट यहाँ पे सामान उन्हीं का है भेड़ पालकों का। अब सुबह के टाइम पे हम देखेंगे भाई, सुबह के टाइम आऊँगा भाई यहाँ पे ना, तब मिलूँगा इनको। अगर तो मैं आया तब मिलूँगा, अगर नहीं आया तो फिर देखेंगे। जय माता जी की। अब हम जाएंगे ऐसे भाई आगे वाली तरफ को, देखते हैं कितना कितना टाइम लगता है पहुंचने में। इस रास्ते जाऊंगा भाई मैं ऐसे ऐसे, और उस वाली पहाड़ी से परे वाली तरफ को अपने भेड़ पालक वहाँ पहुँचूँगा अभी। वो है वो सात वाला नाला जो उनके डेरे के साथ बहता रहता है।
तो भाई अगली मॉर्निंग में आपका स्वागत है एक बार फिर से, और मैं जा रहा हूँ भेड़ पालकों से मिलने। बहुत भागता हुआ आया हूँ भाई मैं, और यहाँ से भी भाई अभी भाई मुझे टाइम लगेगा वहाँ तक पहुँचने में, और इतनी सांस फूली भाई बोला भी नहीं जा रहा है। ऐसे जाऊँगा भाई इस बार रास्ते से आगे वाली तरफ को, और देखता हूँ कि कितनी देर में पहुँचता हूँ। शायद से ऐसा नहीं हो कि मैं जाऊँ भी और वो उसमें मैं चले गए हों। मुझे किसी ने बताया था ना कि वो जो भेड़ पालक हैं उन्होंने जो नीचे ब्यास है उसको क्रॉस करना है। तो ब्यास क्या होता है कि सुबह सुबह के टाइम में ना पानी का जो लेवल होता है वो कम होता है, और जैसे पहाड़ों पर ज़्यादा धूप तेज आती है ना तो फिर पानी का लेवल जो होता है वो बढ़ जाता है, क्योंकि जो स्नो होती है वो पिघल रही होती है और फिर पानी का फ्लो जो होता है वो ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसलिए वो थोड़ा हो सकता है जल्दी जल्दी चले जाएँ सुबह, बट हम कोशिश करेंगे हम उनको मिल पाएँ। यहाँ से भाई तुम सुबह सुबह का व्यू चेक करो, कितना प्यारा व्यू है। वो उस पेड़ के पीछे देखो हमारे सूर्य देवता आगे हुए हैं, और वो नीचे देखो ब्यास बह रही है, और ऐसे जा रहे हैं हम आगे वाली तरफ को यहाँ से। तो भाई इस तरह से जंगल को और पहाड़ी वाले रास्ते को क्रॉस करते हुए जा रहा हूँ मैं। वहाँ नीचे भी मुझे रोड भी दिखाई दे रहा है, और मैंने वाइड एंगल किया है तो सामने के पहाड़ तो शायद से नहीं दिख रहे हैं। तो चलते हैं भाई आगे। तो भाई अभी ना मैं बिल्कुल रोड पे आ गया हूँ, रोड के साथ ही ना अपने भेड़ पालकों का डेरा था। पर क्या हुआ भाई कि जब मैंने यहाँ पे आ रहा मैंने देखा तो भेड़ पालक तो भाई यहाँ नहीं, यहाँ पे है नहीं, वो चले गए हुए हैं शायद से। और ना तो उनका बोरी बिस्तर है, ना तो कोई चादर, ना तो कोई कुछ भी नहीं, मतलब यहाँ पे नहीं तो थोड़ा बहुत सामान वगैरह तो होता ही है, अगर उन्होंने यहाँ रुकना होता तब वो चले गए हुए हैं यार फिर यहाँ से। ये भाई अटल टनल वाली तरफ जा रहा है रोड ना, यहाँ पहुँच गया था मैं। और जो सामने पे आप ऊपर पेड़ देख रहे हैं ना, यहाँ पे अपने भेड़ पालक थे, बट अभी वो हैं नहीं, तो शायद से वो चले गए हुए हैं। तो मतलब मैंने मेहनत भी की यहाँ तक आने के लिए, मैं आया भी भागता हुआ दौड़ता हुआ, बट वो है नहीं, चले गए हुए हैं। अब कहाँ चले गए हुए हैं पता नहीं उनका यार, क्या बोले हैं अब। चलो चलते हैं वापस भाई यहाँ से अब। बाकी इस वाले एरिया में भाई टूरिस्ट आते हैं बहुत ज़्यादा ना, तो क्या ही बताऊँ मैं यार, इतना गंद मचाया हुआ लोगों ने ना यहाँ पे। टूरिस्टों ने मचाया हुआ है, अपने लोगों ने मचाया हुआ है, पर सब ने मचाया हुआ है यार, क्या बोल सकते हैं अब। उस वाली तरफ तो भाई ऊपर मैंने आपको दिखाया नहीं, कल कम से कम ना कोई दो सौ तीन सौ बोतलें पड़ी होनी बीयर की, शराब की, बहुत बुरा हाल है यार। तो भाई भेड़ पालक तो मिले नहीं मुझे। तो भाई अब वापसी का सफ़र है, इसको करेंगे, शायद से तीस पैंतीस मिनट लग जाएंगे मुझे अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए। तो बस भाई ऐसा जैसा कुछ हुआ, मतलब धोखा ही दे दिया यार भेड़ पालकों ने। सोचा नहीं था कि मतलब ऐसा होगा कि ऐसा भेड़ पालक इतने जल्दी चले जाएंगे। और अभी भाई सुबह सुबह का टाइम था ना, और वो चले गए यार, क्या करें अब। शायद मतलब कि उन्होंने क्या धोखा दिया, धोखा तो मतलब क्या, पर शायद मेरी किस्मत में नहीं था लिखा हुआ कि मैं उनको मिलूँ या उनसे मिलना था अपना, तो इसलिए नहीं हो पाया।
चलो भाई ठीक है भाई, मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो में। अब थोड़ा मतलब ये जो नेचर है इसका थोड़ा सा एंजॉय करते हैं, नेचर के साथ बातचीत कर लेते हैं थोड़ी सी। ऐसा जैसा नेचर है भाई यहाँ पे। सामने में देखो बर्फ़ के पहाड़ है, उस तरफ को ये अपना जंगल वाला एरिया, ऊपर ऊपर बर्फ़ पड़ी हुई है। और यहाँ पे मेरे सामने पे ये हल्के हल्के लहराते हुए से ये पेड़ हैं, कितने हरे भरे से हैं। कुछ ऐसे वो नीचे थोड़ा पिंक पिंक दूसरा से कलर वाले हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा देखो ऊपर ब्राउन ब्राउन कलर के हैं, यहाँ पे ये ग्रीन ग्रीन कलर के पेड़ हैं और कुछ जंगली अखरोट के पेड़ भी हैं। तो भाई ओके बाय टाटा बोलते हैं इस माहौल को और आज के ब्लॉग को भी, और चलते हैं आगे इस वाली पहाड़ी को क्रॉस करके परे वाली तरफ को निकलते हैं।